अडाब इलिस्ट्रेटर सिसी 2018 की क्लास 2 चले आए अपना इलिस्ट्रेटर ओपन करते हैं यह लें यह अब इलिस्ट्रेटर ओपन हो रहा है इसमें आज हम दो तूलों के बारे में डिस्कस करेंगे यह लें जी ओपन हो गया यहां से हमने क्या क्रियेट निया हूँ और यहां से हम एफोसलेट कर लेते हैं क्रियेट कर लेते हैं आज हम तूल के बारे दो तूल के बारे में बात करेंगे एक है जी magic man dole और दूसरे जी lesser dole अब यह magic man dole इसका क्या कमाल है यह क्या करता है यह आपके लिए किस चीज में असानी पहला करता है यह अलिस्टेटर आप को इसकी क्या सहलत देता है यह हम देखेंगे और इससे आप आपने टूल को देख यह यह नहीं देखना होता कि यह बस देखके तो आप लोग गबरा जाते हैं कि पता नहीं यह क्या चीज़ है किसके लिए कुछ लोग मेरे बहियों को और दोस्तों को बहुत पता है ठीक है लेकिन मैं बात कर रहा हूं लोगों के जिनको बिल्कुल नहीं पता जो यह इतने सारे टूल देखेंगे गबरा जाते हैं यह उनके लिए को यह जिनको पता है तो भाई आप तो जरी सी बात है आप फंकार लोगो नदला आपको और ज्यादा इलम दे दो चले हैं हैं शोरू करते हैं यहां से हमने इक यह बॉक्स लिया वाक्स हमने लिया इसमने क्या करते हैं जी इसको हमने कलर दीया Satis कinform कर देता हैं और Alt प्रेस कर "- bandits शिट के साथ ही बल्कूल अक्साप्ट आएगा था इसको कॉपी ले ले दें फिर कॉंट्रोल डी प्रेस किया तो इसकी एक और कॉपी बन गए साथ में आपको शॉट कॉट भी नदर आने चाहिए तो इसके लिए मैंने एक सौट फिर इंस्टाल किया था अधिये अधिये लें ये भी ओपन हो गया इन सबको स्लेट करके थोड़ा सा बॉक्स के अंदर के लेते हैं या हम अपने इस जिए ठीक आसे ठीक है इनको राइट क्लिक करके आप इनको स्लेट कर लेंड तूल से यूँ ड्राइट करके और आल्ट प्रेस करके इनकी कापी ले लेते हैं वाल फिर स्क्राइब रॉल डी इंट्रोल डी इंट्रोल डी कंट्रोल डी स्थ्थ एक दफावर प्रेस कर लेते हैं जी इस गरिए पूरे पेज़ पर इनके कलर हम चैन कर लेते हैं को कर देते हैं यालो इसको भी कर देते हैं यालो डिफरेंट डिफरेंट जगा पे कलर कलर बॉक्स को लगा देते हैं ताके आपको असानी से समय लगा आगे जाके आप जब अपना डिजाइन बनाएंगे तो उनमें डिफरेंट डिफरेंट कलर हो सकते हैं तो मैजिक वेंड डूल का कमाल आपको तभी पता चलेगा कि इसका मेन मकसद क्या है यह किस के लिए बनाया है और यह क्या करेगा तो क्या यह ग्रीन बहुत ज्यादा होगी तो यह शिफ्ट के साथ सेलेक्ट करके यहां पर हम इसको कलर देते हैं जी और इंज यह यह बहुत रंग बरंगी सी चीज़ें बनगी हैं लेकिन बॉक्स हैं सिर्फ सिर्फ आपको समझाने के लिए तक यह आपके सामने अब के सामने बॉक्स हैं ठीक है इनको इन में से अब आप चाहते हैं या रवस एक रिफ करता हूं तो यह इस लेक्ट्टूल से पकड़के अगर आप सेलेक्ट करेंगे इसको तो इसके बाद आप शिफ्ट बाना पड़ेगा और यह एक पर किलिक करना पड़ेगा शिप के साथ तो यह आपके सलेक्ट हो जाएंगे अब अब आरो से आप इनको भाई निकाल है तो यह तो आप मैजीक वैंड करता है कि वो आपके यह पूरे पेज़ की उपर यह पूरे आपकर डिजाइन के अंदर या जो भी आपनी चीज़ ड्लाउ किया बनाई होई है लाइन Watts को वैक्टर हो तो उसको क्या करता है कि आप जो कलर स्लेक्ट करना चाते हैं तो आपने क्या करना है कि यहां से इसको क्लिक करके सिरफ एक कलर पर क्लिक करना है तो यह देखें उसने सारे स्लेक्ट करना है तो यह देखें उसने सारे स्लेक्ट करना है ठीक है मेरे भाईयो ठीक है यह देखें उसने पूरे स्लेक्ट कर है इसी त Délas चाहते हैं जी हम सिर्फ ऊक्राइब है देहें दो और चींडिये knight को select करना चाहते तो सिरफ एक यह प्रेद आप खलिक करें गे तो यह भाक ज़्ख गों भी select कर लेगा है यह इसका जादू इसलिए इसका इनाम रख़़ा इसको तो मैजिक टूल मैजिक वैंड कोई कहते है इसको ठीक है अब यह दिए यह पेंक है तो पिंग को हम सलट करेंगे तो यह पिंग को हमने स्लेक्ट किया तो यह देखें दिक है इसमाए पिंग स्लेक्ट कर दी हम आप अब ये गरीन ने गरीन के बारे में तूँ आ अम भी हम ड़ी कर देते हैं ताठके आपके आपको अच्छे तरीके से समझा जब अब ये देखें जी एक एधर लगा देते हैं कि आपके पूरे पेच पीड़े को चीज यहां पर क्यूं नहीं पड़ी होई ठीक है यह देखें आप इसको स्लेट करेंगे तो वह जितना भी रैट है हम सब को स्लेट कर दिया उसने तेक मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूं जूम आउट करने के लिए एक कंट्रोल माइनस ठीक है और पास लाने के लिए दूर करने के लिए ठीक है और पास लाने के लिए ठीक है और स्पेस का बटन दबाएंगे तो यह हाथ का निशान आ जाता है यह आपकी डाकुमेंट को आपको अगर आप और चीज को पेज को पर फिट दिखना चाहते हैं मैं कॉंट्रोल जीरो प्रेस कर दें ठीक है इसको भी डाल कर देता हूं है ऑडिये हमने जो लगा है डल कर डाथ है है अब हम देखती हैं कि इसके साथ गो टूल है लातो लैसर टूल गया क्या कमाल है या लैसर गोंवी आप को जो कि पाफी टाइम लग जाता है तो यह उनको स्लेट करने में नो मदद कर देता है उनको भी मैं आपको इसी तरह समझा देता हूं इसकी उपर देखेंगे आप इनको हमने यूंसलेट किया ठीक है यह हमारा टूल है यह देखें यह सब सेलेक्ट हो गए अब यह सारे आप मैंने इनको बाइर क्लिक करके सबको डिसलेट कर दिया तो यह लाइस वह कमा लिया कि मैं चाहता हूं कि सिरफ यह उपर उपर वाले जो पॉइंट है ना यह स्लेक्ट हो यह देखें जी इसका मैंने यूग कर ड्रैक किया तो अब इसने यह एक पॉइंट एक पॉइंट यह छोड़ दिये और नीचे वाले भी सारे पॉइंट छोड़े होने लेकिन यह उपर से इसने स्लेट कर दिये सबको इसको यह लेखें अब राइडारों को प्रेस करेंगे तो आपको यह पता चल जाएगा कि यह इसी तरह है और बिलू के उपर वाले दो पॉइंट फिर रेड़ के ऊपर वाले दो कॉइंट और ग्रीन का एक पॉइंट और इस पिंक का एक पॉइंट और येलो का यह नीचे वाला एक पॉइंट सेलेट करना है तो आपने ये नहीं के लिए लेस लट कर ठीक है यू ड्रॉप करें तो यह देखें इस नहीं इसके दो पाइंट को स्लिए आजे मुतली चीज़ें बनाने के लिए काम आता है लेकिन यह बैसे का मकसद होता है को कैसे स्लेक्ट करना है अब सबस्क्राइब आप शक्राइब अब प्रेस करते हैं अब एक पॉइंट को स्लेक्ट कर सकते हैं और जहां से आप चाहिए सारे पॉइंट को भी स्लिट कर सकता है अब आप डाउन एरो के साथ करें दो यह देखें जी खत्म कर देता हूं नहीं आपके सामने कोई और चीज बनाता हूं यह आपने पहला पॉल ले लिया ठीक है इसको आज़न रहा कर गए यह आप चोड़ें अब देखें जी अब इसके हैं जी एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, ठीक है चेस के को ने ठीक है हम चाहता हूं कि यह जो इस साइट के हैं तो इसको मैं ड्रेक्ट स्लेक्ट टूल से भी यून स्लेक्ट करूंगा तो यह इधर वाले स्लेक्ट हो गया है यह वह इसी दरा अमने इस पिंगो ड्रेक्ट स्लेथ करूंगा यह धिकल म्यूं यूग करके चर्णा करूंगा तो यह घंड है तो їसी दरा इंड्रिजान बहुत सब्सरें दितरीर्श चीजां हुरा त्यन कुस्याइब करने में यह इस तुमाल होता है टुल यह देखें, यह इसके पॉइंट को स्लेट किया और इन्फल देखें, इन्फल कर देता हूं यहां से जी है, जी जीरो यी केवोड की एरो की सेटिंग की हमने, संहा हुड मुरी खें जी Chenya, यह दूरी जी ओ अबने पोसर्दिंग की आरीए है , शारी जांगे हैं, इन्फल इन्फल एो लित है, जीरो आए अ एप सिजस्ब बंदे कि इसका क्लूर चैनि कर देते हैं उमीद है नाचिक में टूर की समय लगी होगी करना लगी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में इसका पूछ सकते हैं मैं आपको पता दूँगा गायट कर दूँगा यह बैसिक्स टूल है इनको समझने के लिए आपको थोड़ा टाइम लगे गां लेकिन यह बहुत असान है आप इनको अगर यह समझ के सीखेंगे असान है तो आपको जल्दी जल्दी से आजएंगे अगर आप जोचेंगे कि यह बहुत मुश्किल हैं कैसे करेंगे तो यह फिर आपके लिए वाकर मुश्किल हो जाएं यह सिर्फ टूल जो जितने भी आपको इदर नजर आ रहे हैं यह आप लोगों की असानी के लिए बने हुए ताक आप रहा आपको अप्लो गली स्मेय स्साथ के तौर यह पिर गर्ट जायन बनेगाउ हो ज़ए गांतने तो आउसकीप्ञव मुश्क्रूल जबाएं ग्र स इसको मैं यहां से और प्रेस करके और यह आपका रिफ्लेक्ट टूल लो लेगा और प्रेस करने से ठीक है अब यह दिखें यह जिर्फ इसलिए को इस तरह किया कि ताके आपको फिर मैजिकमेंट दूल की असानिया से समझ लगते हैं अब इसलिए करना है तो आपने सिर्फ इसको डिलेट करना है तो यह दिखें तो यह सारे वाव और इसको डिलेट कर दें तो इससारे डिलीट होगे अना कि यह ग्रूप बना हुआ है अब इसी तरह पिंग जितने आप चाहते हैं यह मेरे रिजाइन में नहीं होना जाए पिंग प्रॉप्स करना है इसी तरह लैसर टूल जो है लैसर टूल क्या करता है कि आपके जहां से पॉइंट है उनको डिलीट करने में भी मदद करता है और स्लेक्ट करने भी मदद करता है सब्सक्राइन मजब यह प्याइकृ नहीं चाहिए तो यह सारा गुरूप बना हुआ है तो मैं इसको वान गूरूप हो करूंगा इसको इसने लपर बड़ें में इतना व्क्साया करूंगा तो शॉसे जिस्दू कि मैं यहां से स्व्रेट करने हैं कैई केई है यह देखिए जो मैंने चेह लिखा हूँ है मैं चाहता हूँ कि अगरीजी भी सेलेक्ट हो जाए दो यह देखें जी इसको में दुलिया और हम कर लेते हैं इसको में अभी यह देखें जी अभी इसको में अभी आपको इसको नज़ास की समय लगती होगी दो पर उसके बारे बने आपको अगर किसी चीज की समधना लगे तो आप मुझे से आप तक पर सकते हैं इसको में जी लोगे दो अपको आपकी आप में अप्लाई दो लगे यह दो आपको दो नी चल्ट एक ने पूरा स्क्राइब आपको यह दो मुझे हैं झाल झाल